मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में अक्षय तृतीया कब है? पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है? पूजा विधि क्या है? अक्षय तृतीया कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हर वर्ष वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया मनाई जाती है। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। अक्षय तृतीया को भारत के कुछ क्षेत्रों में आखा तीज के नाम से भी जाना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन धन की देवी माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और साथ ही साथ इस दिन धन के देवता कुबेर की भी पूजा की जाती है। इस दिन तीनों देवी देवताओं को केला, नारियल, पान, सुपारी, मिठाई और जल चढ़ाना चाहिए। इसके अलावा आज के दिन इस दिन दान पुण्य करना भी बहुत ही शुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन सोना खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन सोना खरीदने से भविष्य में सुख समृद्धि और धन वैभव की प्राप्ति होती है। अक्षय तृतीया के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके शुद्ध होकर पीले वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान विष्णु जी को गंगा जल से शुद्ध करके तुलसी, पीले फूलों की माला या पीले पुष्प अर्पित करें। अंत में विष्णु जी की आरती पढ़ें। साथ ही इस दिन विष्णु जी के नाम से गरीबों को खिलाना या दान देना अत्यंत पुण्यदायी माना जाता है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में अक्षय तृतीया 10 मई दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। पूजा करने का शुभ मुहूर्त है 10 मई 2024 को सुबह पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। पूजा करने की कुल अवधि होगी छः घंटे चौवालीस मिनट। तृतीया तिथि शुरू होगी 10 मई 2024 को सुबह चार बजकर बीस मिनट पर। तृतीया तिथि खत्म होगी 11 मई 2024 को सुबह दो बजकर पचास मिनट पर।